रात का समय था, चारों ओर अंधेरा चाया हुआ था, केवल एक ही कमरा प्रकाशित था, वहाँ चार मुंबत्तियां जल रही थी, चारों मुंबत्तियां एकांथ देख आपस में बातें करने लगी, पहली मुंबत्ती बोली, मैं शान्ती हूँ, जब मैं इस दुनिया को देखती हूँ, तो बहुत दुखी होती हूँ, चारों ओर आपा धापी, लूट खसोट और हिंसा का बोल बाला है, ऐसे में यहां रहना बहुत मुश्किल है, मैं अब यहां और नहीं रह सकती, इतना कहकर मुंबत्ती बुझ गई, दूसरी मुंबत्ती भी अपने मन की बात कहने लगी, मैं विश्वास हूँ, मुझे लगता है कि जूट, धोखा, फरेब, बेईमानी, मेरा वजूद खत्म करते जा रहे हैं, ये जगह अब मेरे लायक नहीं रही, मैं भी जा रही हूँ इतना कहकर दूसरी मुंबत्ती भी बुझ गई, तीसरी मुंबत्ती भी दुखी थी, वह बोली, मैं प्रेम हूँ, मैं हर किसी के लिए हर पल जल सकती हूँ, लेकिन अब किसी के पास मेरे लिए वक्त नहीं बचा, स्वार्थ और नफरत का भाव मेरा स्थान लेता जा रहा ह लोगों के मन में अपनों के प्रती भी प्रेम भावना नहीं बची, अब यह सहना मेरे बस की बात नहीं, मेरे लिए जाना ही ठीक होगा तीसरी मुंबत्ती भी बुझ गई तीसरी बुझी ही थी कि कमरे में एक बालक ने प्रवेश किया मुंबत्तियों को बुझा हुआ देख उसे बहुत दुख हुआ उसकी आँखों से आंसु बहने लगे दुखी मन से वो बोला इस तरह बीच में ही मेरे जीवन में अंधेरा कर कैसे जा सकती हो तुम तुमें तो अंत तक पूरा जलना था लेकिन तुमने मेरा साथ छोड़ दर दिया अब मैं क्या करूँगा बालक की बात सुनकर चौथी मुंबत्ती भुझी घबराओ नहीं बालक मैं आशा हूँ और मैं तुम्हारे साथ हूँ जब तक मैं जल रही हूँ तुम मेरी लौ से दूसरी मुंबत्तियों को जला सकते हो चौथी मुंबत्ती की बात सुनकर बालक का प्रोथसाहन बन गया उसने आशा के साथ शांती विश्वास और प्रेम को पुना प्रकाशित कर लिया दोस्तों, जीवन में समय एक सा नहीं रहता कभी उजाला रहता है तो कभी अंधेरा जब जीवन में अंधकार आए, मन अशांत हो जाए विश्वास डगमगाने लगे और दुनिया पराई लगने लगे तब आशा का दीपक जला लेना जब तक आशा का दीपक जलता रहेगा जीवन में कभी अंधेरा नहीं हो सकता आशा के बल पर जीवन में सब कुछ पाया जा सकता है इसलिए आशा का साथ कभी न छोड़ी वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक और कमेंट्स करें और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें